नमस्कार दोस्तों, welcome to study 24। आपको पता है बिहार में अगले वर्ष यानी 2025 में इलेक्शन होने वाले हैं। इसी को देखते हुए बिहार सरकार की ओर से जो है नई नई वैकेंसी निकाली जा रही है। जितने भी वैकेंसी खाली पड़े हैं सभी को भर दिया जाएगा 2025 से पहले। तो इसी के क्रम में जो है एक नई वैकेंसी की सूचना आ चुकी है, जिसमें 3630 पदों पे नई वैकेंसी जारी की जा रही है, जिसमें देखिए सभी पंचायतों में नई बहाली होनी है, तय है ये एकदम 1 से 2 महीने में आपका ये क्लियर हो जाएगा। न्याय मित्र और कचहरी सचिव का पद होने वाला है, जिसमें 3630 पद टोटल दिए गए हैं। इसके लिए जिला वाइज जो है सीट जारी कर दी गई है कि कौन से जिले में कितनी सीटें दी गई हैं, और वो मैं आपको लिस्ट दिखाऊंगा, तो लास्ट तक बने रहिएगा। और इसमें कोई भी परीक्षा नहीं होनी है, ठीक है, कोई भी परीक्षा नहीं होगा, डायरेक्ट भर्ती होगा। तो कैसे क्या होने वाला है सारा कुछ हम लोग जानेंगे, तो लास्ट तक बने रहिएगा। और इसमें मैट्रिक, कम से कम मैट्रिक पास वाले जो है वो आवेदन कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं क्या डिटेल आया हुआ है। इसके लिए देखिए यहाँ पे अखबारों में भी जारी की गई है सूचना, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, बताया गया है सूबे में न्याय मित्र कचहरी सचिव के 3630 पदों पर 2 माह में बहाली होगी। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे बताया गया कि कौन कौन से जिले में ये सीटें दी गई हैं। सबसे पहले तो देखेंगे तो अररिया में देखें तो यहाँ पे अररिया में देखिएगा तो सचिव के लिए 46 सीट है और न्याय मित्र के लिए 75 सीट है। अरवल में देखेंगे तो 14 सीट जो है आपका सचिव का है, 39 सीट जो है वो न्याय मित्र का है। औरंगाबाद में देखेंगे तो 6 सीट सचिव, 18 सीट न्याय मित्र का खाली है। बांका में देखें तो 28 से सचिव, 36 न्याय मित्र। बेगूसराय 43 सचिव, न्याय मित्र 53 सीटें, ठीक है। भागलपुर में देखें तो 39 सचिव का है और 69 जो है आपका न्याय मित्र का है। भोजपुर में देखिए तो 40 सीटें सचिव की है और न्याय मित्र का 74 है। बक्सर में देखिए तो 19 सीटें हैं सचिव का और 24 सीटें जो है वो न्याय मित्र का दिया गया है। दरभंगा में देखिए तो 22 सीटें ये सचिव का है और 34 सीटें जो है वो न्याय मित्र का खाली है। और यहाँ पे गया पे देखेंगे तो 50 सीटें जो है सचिव का और 89 सीट जो है ये आपका न्याय मित्र का हो गया। फिर आपका गोपालगंज में 46 78 दिया गया है। फिर जमुई में 39 24 दी गई है। जहानाबाद में 25 48 दिया गया है। तो इधर वाला जो है ये आपका सचिव का हो गया, इधर वाला न्याय मित्र का हो गया, तो देख लीजिएगा, ठीक है। कटिहार का 47 73 दिया गया है और यहाँ पे खगड़िया का 4 21 दिया गया है, किशनगंज का 31 और 47 दिया गया है। लखीसराय में देखें तो यहाँ पे 30 सीटें जो है सचिव का और 40 सीटें जो है न्याय मित्र का। मधेपुरा में 5 सीट सचिव, 19 सीट न्याय मित्र। मधुबनी में 62 सीट सचिव का, ठीक है, और 147 सीटें न्याय मित्र का। फिर मुंगेर में देखें तो 4 सीटें सचिव का, 1 सीट जो है वो न्याय मित्र का।
तो जो जैसा जिला बड़ा है वहाँ सीटें ज़्यादा है, जो छोटा जिला है वहाँ सीटें कम दी गई है। ठीक है, तो मुजफ्फरपुर में 62 सीटें दी गई है सचिव के लिए, 158 न्याय मित्र का दिया गया है। नालंदा में देखें तो 66 सीट जो है सचिव का दिया गया है, 59 सीट जो है वो न्याय मित्र का है। नवादा में देखें तो 40 सीटें सचिव की, 70 सीटें न्याय मित्र का। पश्चिम चंपारण में देखें तो 58 सीटें जो है वो सचिव का है और 60 सीट जो है वो न्याय मित्र का है। पटना में देखें तो 60 सीट जो है सचिव का है और 75 सीटें जो है वो न्याय मित्र का है। पूर्वी चंपारण में देखें तो 74 सीटें जो है वो सचिव की, 106 सीटें न्याय मित्र का। फिर पूर्णिया में 31-40 दिया गया है। रोहतास में देखिए 61-81 दी गई है। फिर वहीं समस्तीपुर में 79 सचिव और 112 ये आपका न्याय मित्र। तो सारण में 52-79 दिया गया है। फिर आपका शेखपुरा में 11 और 15 दिया गया है और शिवहर में 11 और 20 दी गई है। सीतामढ़ी में देखें तो 49 सीट सचिव का, 94 सीट न्याय मित्र। सिवान में 48 सीट सचिव का, 73 सीट न्याय मित्र का। सुपौल में 34 सीटें सचिव की, 65 सीटें न्याय मित्र। वैशाली में 56 सीटें सचिव की, 94 सीटें न्याय मित्र का। तो इसी प्रकार से देखें तो टोटल जो है 3600 सीटों पे ये वैकेंसी जारी हो रही है। देखिए यहाँ पे नोटिस में और क्या क्या बताया गया है। पंचायती राज व्यवस्था में ग्राम कचहरी को सुचारू बनाए रखने के लिए कचहरी सचिव और न्याय मित्रों के खाली पदों को भरा जाएगा। इस बाबत पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव मिहिर कुमार सिंह ने सभी जिला अधिकारियों और जिला पंचायत राज पदाधिकारियों को निर्देश दिया है। निर्देश में कहा गया है, लेटर में कहा गया है कि 8056 ग्राम कचहरी में से मात्र 5826 पद पर ही न्याय मित्र पहले से कार्यरत है। तो देखिए पहले से जो है 5826 न्याय मित्र काम कर रहे हैं, बाकी जो है 2230 पद खाली है। जबकि ग्राम कचहरी सचिव की बात करें तो 6656 पद जो है पहले से भरे हुए हैं और 1400 पद खाली है, यानी कि 2200 जो है टोटल ये आपका न्याय मित्र का खाली है और 1400 सचिव का, यानी 3630 सीटें जो है वो खाली है। दोनों खाली पदों को 2 महीने के भीतर भरने को कहा गया है। ठीक है, 2 महीने के भीतर ही इसको भरने को कहा गया है। तो देखिए जैसा ही ये वैकेंसी जारी होगी मैं आपके लिए फिर से वीडियो लेकर आऊँगा। और इसके अलावा भी बिहार में जो है 4 लाख से ज़्यादा पदों पे भर्ती आनी अभी बाकी है, यानी कि जो है बिहार में अभी लगभग जो है 4 लाख पदें खाली है। इसके लिए भी नोटिस जारी किया गया है। देखिए ये बिहार सरकार की तरफ से 13 तारीख को देख पा रहे होंगे, यहाँ पे 13 तारीख को ही नोटिस जारी की गई है, 13/6/2024 को। इसमें साफ साफ बताया गया है, देख पा रहे होंगे कि टोटल सीटें जो है विभाग बाय कौन से विभाग में कितनी सीटें खाली है वो बताई गई है, देख पा रहे होंगे। तो टोटल अगर हम लोग देखें तो 4,72,976 सीटें जो है अभी तक बिहार में खाली पड़ी हुई है, जिसके लिए वैकेंसी आएगी। धीरे धीरे आएगा, कैसे आएगा इसकी सूचना जो है हम लोग धीरे धीरे अलग अलग वीडियो के माध्यम से बताते रहेंगे। और इसके बारे में ये जो नोटिस दिया गया है इसकी सूचना पूरी जानकारी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। तो लास्ट तक जो है नेक्स्ट वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि जैसे ही मैं इसके बारे में बताऊं 4 लाख वैकेंसी के बारे में तो आपको पहले सूचना प्राप्त हो सके। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पल पल की अपडेट के लिए। चलिए अब आते हैं इस पे जो वैकेंसी पे हम लोग बात कर रहे थे। तो देखिए अभी जो है पंचायतों को 6570 लेखापाल सह IT सहायक अक्टूबर तक मिल जाएंगे। यानी जो लेखापाल सह IT सहायक का ऑनलाइन आवेदन लिया गया था अभी हाल फिलहाल 2-4 दिन पहले ही आपका जो है ये डेट ख़त्म हुआ है। तो अगर आपने आवेदन किया था तो आपके लिए बहुत अच्छी खबर ये है कि अक्टूबर तक ये बहाली कंप्लीट कर ली जाएगी। ठीक है, इसकी सूचना मैंने आपको पहले भी दी थी कि क्या जो वैकेंसी है वो ऑनलाइन आवेदन चल रहा है, तो अगर आपने आवेदन किया है तो अच्छी बात है। चलिए, और इसके अलावा देखिए अभी जो है केंद्रीय भारत सरकार की जो वैकेंसी आती है एसएससी के माध्यम से कांस्टेबल जीडी में 20,000 सीटें बढ़ा दी गई हैं। तो पहले जो था सीट उससे 20,000 सीटें जो है अभी बढ़ा दी गई है। टोटल जो है अब बढ़कर 46,617 कांस्टेबल जीडी का वैकेंसी हो चुका है। ठीक है, तो और भी अच्छी अच्छी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसमें देखिए जो न्याय मित्र का और सचिव का मैंने आपको बताया है कि इसमें कैसे वैकेंसी होगी, तो इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें जो है मैट्रिक पास वाले आवेदन कर पाएंगे। ठीक है, जो मैट्रिक पास है वो आवेदन आसानी से कर पाएंगे। कम से कम मैट्रिक पास आपका होना चाहिए, तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। मैट्रिक पास जो भी है वो आवेदन कर पाएंगे इसमें। और इसमें पैसा वगैरह कितना मिलेगा, पैसा वगैरह देखिए यहाँ पे बताया गया है। देखिए जिला पंचायती राज पदाधिकारी का यह दायित्व होगा कि अभियान चलाकर संबंधित ग्राम कचहरी की नियोजन समिति द्वारा नियोजन कराना सुनिश्चित करेंगे। विभाग ने इस पत्र को आवश्यक समझाते हुए कार्रवाई करने को कहा है। ग्राम कचहरी सचिव और न्याय मित्रों को संविदा पर बहाल किया जाएगा, यानी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे बहाली की जाएगी। और सचिव को जो है 6,000 रुपये महीना आपको सैलरी दी जाएगी। ठीक है, 6,000 रुपये, और धीरे धीरे इसमें बढ़ता है, तो 6,000 रुपये फिलहाल मिलेगा। और न्याय मित्र को देखिए यहाँ पे 7,000 रुपये प्रति महीना की सैलरी दी जाएगी। ठीक है, तो सैलरी के बारे में भी मैंने आपको बता दिया। तो और मैट्रिक पास इसमें आवेदन कर पाएंगे, और जो 18 साल से ऊपर जिनका उम्र होगा वही इसमें आवेदन कर पाएंगे। मिलते हैं जब ये वैकेंसी जारी की जाएगी, यानी आवेदन वगैरह जब लिया जाएगा तो मैं आपके लिए अलग से वीडियो लेकर आऊँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पल पल के अपडेट के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।